Dosto Infinix Note 10 series का फ़ोन लॉन्च हो चुका है। वो भी इसमें सबसे बड़ी बात जो दिखाई दे रही है वो है infinix note 10 pro और infinix note 10, ये दोनों फ़ोन बहुत ही दमदार के हैं। और वैसे भी प्रो जो फ़ोन होते हैं उसमें कमाल के फीचर्स होते हैं और प्रो के फ़ोन का मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ कि प्रो का, वो भी इन्फिनिक्स का फ़ोन के हिसाब से मैं अगर बात करूँ तो और फ़ोन से भी बहुत ही बेहतर है ये अच्छे प्राइस में। मैं फटाफट आपको बताता हूँ यहाँ पे इसका infinix note 10 जो सीरीज़ का है प्रो वाला, प्रो वाले की मैं स्पेसिफिकेशन आपको बता दूं कि जो एंड्रॉयड 11 पर है और इसको एग्जॉस्ट 7.6 पर काम करता है और जो डिस्प्ले दिया रखा है इसमें 6.95 इंच का फुल एच डी प्लस डिस्प्ले है और उसके साथ 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट कमाल का है और फिर one, one eighty hertz touch sampling rate मौजूद है। इसके अलावा infinix note 10 pro में फ़ोन या फ़ोन में MediaTek Helio G ninety five processor से लैस है, जिसके साथ एट जी बी रैम तक और two hundred five six G B storage मौजूद है। अब इसमें आपको और क्या चाहिए, मैं प्राइस के लिए थोड़ा सा टाइम देके अभी बताता हूँ आखिर में। फोटोग्राफी अगर कैमरे के लिए बात करूँ तो क्वाड रियर कैमरा का सेटअप मौजूद है, जिसमें 64 मेगापिक्सल्स का प्राइमरी कैमरा है और 8 मेगापिक्सल्स का one twenty degree ultra wide sensor है, 2 मेगापिक्सल्स का डेप्थ कैमरा है और 2 मेगापिक्सल्स का मोनोक्रोम सेंसर शामिल है। सेल्फी और वीडियो कॉलिंग के लिए फ़ोन में 16 मेगापिक्सल्स का कैमरा दिया हुआ है। दोस्तों बता दूं कि ये फ़ोन, अ, बहुत ही जल्द, मतलब कि 7 जून को ये लॉन्च होने वाला है, मतलब कि आज की डेट में, सॉरी कल की डेट में। अगर मैं इसके बैटरी की बात करूं तो 5000 mAh की बैटरी के साथ आपको 30 वाट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा। और अगर मैं, अ, फिंगरप्रिंट के लिए बात करूं तो साइड माउंटेन फिंगरप्रिंट मौजूद है। और अगर मैं, अ, infinix note 10 का हिसाब से अगर बात करूं जो उसकी नॉर्मली है, तो हालांकि, अ, सेम सेम हर्टेज रिफ्रेश रेट है और टच सैम्पलिंग रेट भी सेम है, 180 है और प्रोसेसर भी है और सिक्स जी बी रैम है इसमें, उसमें एट जी बी रैम है। कैमरे का लगभग लगभग सेम नहीं है, थोड़ा सा इसमें डिफरेंस है बट सही है। अब यहाँ पे जो 5000 mAh की बैटरी है, अ, नोट 10 में, उसके साथ 8 वाट फास्ट चार्जिंग का सपो-, सपोर्ट है, मतलब 18 वाट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है। उसमें 30 वाट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट था, इसमें 18 है, बस यही डिफरेंस है। और अगर मैं प्राइस के लिए बात करूं इसमें, तो प्राइस आपको बहुत ही किफ़ायती दे रखा है, बहुत ही ज़्यादा नहीं है। हमेशा से लिए ये बहुत ही बजट फ़ोन होता है इन्फिनिक्स। हालांकि अगर मैं, अ, अप्रॉक्स बताऊं, मतलब कि हालांकि अगर खुलासा नहीं किया गया है और कुछ ही दिन में लिस्ट हो जाएगा फ्लिपकार्ट पे, वहां से आप देख सकते हैं, परचेस कर सकते हैं। और एन एफ सी सा-, अ, सर्टिफिकेट मतलब स्मार्टफोन में बिल्कुल ही साबित है और इंडिया में लॉन्च होने का तो दो राय इसमें नहीं है, बिल्कुल आपके सामने तो आने आने वाले हैं, बस 2 दिन इंतज़ार करने के बाद। अब यहाँ पे हर्ट्ज रिफ्रेश रेट कमाल का है, टच सैम्पलिंग रेट कमाल का है, 5000 mAh battery दोनों फ़ोन में है, वो भी आ, कमाल का दे रखा है। बस प्राइस के लेकर मतलब कि 18 या फिर 14 15 तक, मतलब 18 के अंदर आपको मिलने वाला है। बहुत ही ज़्यादा फ़ोन के प्राइस इसमें नहीं गया हुआ है। तो I hope कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए प्लीज़ लाइक करना, Share करना। मिलता हूँ मैं इस वीडियो में, अभी के लिए जय हिंद।